नमस्कार दोस्तों, इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है uttarpradesh के कुख्यात गैंगस्टर मुख्तार अंसारी को लेकर। खबरों के मुताबिक गाजीपुर के एमपी-एमएलए कोर्ट ने मुख्तार अंसारी को गैंगस्टर एक्ट में 10 साल की सजा सुनाई है। इसके साथ ही 5 लाख का जुर्माना अतिरिक्त लगाया गया है। बताते चले कि भाजपा के टिकट पर 2002 के विधानसभा चुनाव में मुख्तार अंसारी और afzal Ansari के प्रभाव वाली मोहम्मदाबाद सीट पर afzal Ansari को मात देने वाले कृष्णानंद राय की हत्या मामले और साथ ही वाराणसी व्यापारी नंदकिशोर रूंगटा के अपहरण केस को आधार बनाकर गैंगस्टर एक्ट के तहत मुख्तार अंसारी पर केस दर्ज किया गया था। जानकारी के मुताबिक मुख्तार अंसारी गैंग ने 29 नवंबर 2005 को करीब 500 राउंड गोलियां बरसाकर भाजपा विधायक कृष्णानंद राय समेत सात लोगों को मौत के घाट उतार दिया था। कृष्णानंद राय के इस हत्याकांड मामले में मुख्तार के गुर्गे मुन्ना बजरंगी का नाम सामने आया था। जानकारी के मुताबिक फिलहाल मुख्तार अंसारी के खिलाफ कुल उनसठ मामले दर्ज हैं, जिसके साथ 20 मामले फिलहाल विचाराधीन हैं। इसके साथ ही मुख्तार अंसारी के दो सौ बयासी गुर्गों पर भी कार्रवाई हो चुकी है, जिनमें 126 गुर्गों पर गैंगस्टर एक्ट और छाछठ गुंडों पर गुंडा एक्ट के तहत कार्रवाई की गई है। वहीं मुख्तार अंसारी के करीब दो सौ बयासी करोड़ से ज्यादा की संपत्ति जब्त की जा चुकी है। दरअसल प्रदेश में योगी सरकार के सत्ता में आने से पहले मुख्तार अंसारी पंजाब की एक जेल में आराम से महफूज रह रहा था, मगर yogi adityanath की सरकार ने सत्ता में आने के बाद कार्रवाई शुरू कर मुख्तार अंसारी को पंजाब से यूपी ट्रांसफर कराया। बताते चले कि मुख्तार अंसारी को पंजाब जेल में रखे जाने को लेकर कृष्णानंद राय की पत्नी अलका राय ने प्रियंका गांधी तक को चिट्ठी लिखी थी, जिसमें अलका राय ने चिट्ठी में लिखा था कि माफिया मुख्तार अंसारी को पंजाब की कांग्रेस सरकार में जेल में संरक्षण देने के साथ राज्य अतिथि बना दिया गया है। उन्होंने इसके साथ कांग्रेस और प्रियंका गांधी पर मुख्तार अंसारी को बचाने की कोशिश करने का आरोप भी लगाया था। मुख्तार अंसारी और afzal Ansari पर मोहम्मदाबाद पुलिस ने 22 नवंबर 2007 को भार कॉल और वाराणसी के मामलों के मद्देनजर सांसद afzal Ansari और मुख्तार अंसारी को गैंग चार्ट में शामिल करते हुए गिरोहबंद अधिनियम के अंतर्गत मुकदमा दर्ज कराया था। इसके साथ ही गैंगस्टर एक्ट के तहत मुख्तार और afzal Ansari के बहनोई एजाजुल हक को भी आरोपी बनाया गया था, जिनकी फिलहाल निधन हो चुकी है। तेईस सितंबर 2022 को सांसद afzal Ansari और पूर्व विधायक मुख्तार अंसारी के खिलाफ न्यायालय में प्रथम दृष्टया आरोप तय किया गया, जिसमें अभियोजन की तरफ से गवाही के बाद इस मामले में बहस पूरी हो गई। बता दें कि एक अप्रैल को इस मामले में सुनवाई पूरी हो गई थी। पहले इस मामले में 15 अप्रैल को फैसला आना था, लेकिन बाद में इस तारीख को बढ़ाकर 22 अप्रैल कर दिया गया। फिलहाल के प्रावधानों के मुताबिक अगर afzal Ansari को दो साल से ज्यादा की सजा होती है तो नियमों के अनुसार ऐसे दृष्टिकोण में किसी भी सांसद की संसद सदस्यता समाप्त हो सकती है। ऐसे में अगर मुख्तार अंसारी के भाई afzal Ansari को दो साल से अधिक की सजा होती है तो उनकी संसद सदस्यता जाने की उम्मीद जताई जा रही है।